दोस्तो एप लॉक तोरना उतना हार्ड नहीं है जितना आप सोचते हो एप लॉक तोरना या खोलना बहुत ही असान है बस ट्रिक को मालूम होना चाहिए अगर आपके फोन में एप लॉक लग जाता है तो ऐसे में आप घबरा जाते हैं आपको लगता है कि अब ये कैसे तूटेगा और आप उसी घपराहट के बज़े से आप अपने मार्केट जाते हैं और मार्केट में फोन को बनवाने के लिए दे देते हैं और आपको जो मोईल बना के देता है वह आपको सौ डेर सो रुपय का लोस हो गया लेकिन वह करते क्या है दुकान वाले बस सिंपल सा एक ट्रिक को यूज करते हैं और आपका फोन का अप लॉक या फिर कोई भी लॉक लगा रहता है उसे तूरत ही रिमूफ कर देता है तो आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को दोस्तों वही ट्रिक सिखाने है चार ऐसे ट्रिक सिखाऊंगा जिससे आप किसी भी एप का चाहे तो कैसा भी एप लोग हो वो बहुत ही असानी से आप खोल सकते हो घर बैठे और इसके लिए आपको कोई भी पैसा देने का बिल्कुल फ्री में आप यह ट्रिक सिखेगा इसके लिए आपको कोई चार्ज पे नहीं करना है मैं आपको बताऊंगा ऐसे आपको एप लोग खोलना है तो इस वीडियो में आप सभी को जो चार ट्रिक सिखाया हूं आप उन चार ट्रिक को ध्यान सा सुनिए और देखिए तब आपको समझ में आजागा कि एप लोग कैसे खोलते हैं अगर आज के बाद आपके फोन में एप लोग लग जाता है या फिर आपके दोस्त या फिर किसी के भी फोन में एप लोग लग जाता है और आप उसे बहुत ही असानी से खोल पाएंगे लेकिन इस वीडियो को देखने के बाद ही तो चलिए इस वीडियो को में स्टार्ट करते हैं मैं उम्मिद करता हूँ दोस्तों आपको हमारा ये वीडियो जरूर पसंद आगा तो अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और गैस अभी तक आपने इस YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो यार मुझे आपसे request है कि आप मारे चैनल को सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करना भी free है सब्सक्राइब करने का कोई भी पैसा नहीं लगता है तो यह वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राब जरूर ही कर दिजिए तो चलिए आज के अपना इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो दोस्तो हमारा पहले ट्रिक है कि अगर आपके फोन में एप लोग लगा है कोई भी थर्ड पार्टी एप से जैसे कि कोई प्ले स्टोर से एक एप लोग डाउनलोड किया है और उसी एप लोग से वो अपना एप को लोग कर रखा है तो हमें इसका लोग खुलने के लिए फोन के सेटिंग्स में जा करके इस एप्लिकेशन को फोर्स स्टॉप कर देना होगा force stop करते ही होता क्या है कि यह application काम करना बंद कर देता है और जिस किसी भी application में आपने इस application से lock लगाया है वो सभी के सभी lock जो है वो खुल जाते हैं तो यह trick इसी में काम आता है तो इसलिए मैंने आप सब को बला कि यह simple है दूसरी जो है वो सायद ही लोग जानते होंगे और अगर नहीं जानते हैं तो भी आप सिख जाओगे घबराने की कोई बात नहीं है दूसरी इससे भी आसान है लेकिन दोस्तों किसी को पता नहीं होता इसलिए मैं इससे cover किया हूँ नहीं तो हमाले तीसरी चौटी जो ट्रिक है वो काफी work करने वाली है और सभी के phone में भी work करेगी तो दूसरी ट्रिक हमारा किया है वही पहले मैं आपको बताता हूँ तो दूसरी ट्रिक है कि अगर जिस application से वो lock है उस application को direct आप play इसलिए वो बोलेंगे कि यह fault है ऐसे ही बता रहा है नहीं दोस्तों यह काम करता है मैंने बहुत सारे phone में भी इसे देखा है तो work किया तो मुझे लगा कि इसे बताना चाहिए तो इस trick को आभी try कर सकते हैं अगर आपको trick अच्छा लगे तो तो अब हम बात करते हैं तीसरी trick जो है वो genuine है बिल्कुल real है जो आप सब जो है वो कर सकते हैं जैसा कि मैंने पिछले वाले वीडियो में भी यह trick को जिक्र किया था लेकिन अभी मैं चार तरीके बता रहा हूँ तो तरीके में यह trick आ रहा है आप उस वीडियो को अब देख सकते हैं तो forget करने के बाद जो है वो applock का password फिर से जासे आप password forget करते हो applock का तो आपको एक नया password मिल जाता है उसमें नया password अप सेट कर लेते हो जिससे आपका password जो है वो खुल जाता है तो यह तीसरा trick था चौथा जो trick है आप मालेची हो सकता है आपके phone में forget password करने पे भी आपका password नहीं मिल रहा है या फिर किसी और भी तरह का issue आ रहा है तो आप उसे कैसे तोड़ सकते हो जैसे कि privacy password lock लग गया private set में password lock लग गया तो आप उसे कैसे खोल सकते हो तो यह चौथी trick इसमें 100% काम करेगी अगर मालेची कोई भी option आपके पास नहीं बच रहा है कि आप लोग को कैसे खोलना है लेकिन आपको खोलना भी जरूरी है तो इसके लिए चौथी trick बहुत ही काम करेगा चौथी trick में दोस्तों कि आप अपने phone को hard reset कर देजिए hard reset करने के लिए मैंने अपने YouTube चैनल पर धेर सारी वीडियो भी डाल चुका हूँ तो आप उस वीडियो को देख लिजिएगा hard reset कैसे करते है hard reset करने से यह होता कि phone में जितना भी virus हो जितना भी कोई भी lock लगा हो जैसे कि phone lock, pin lock, password lock, pattern lock किसी भी तरह का कोई भी lock लगा हो वो सभी का सभी lock जो हो रिमूव हो जाता यानि कि हट जाता है और फिर उसके बाद जब hard reset phone हो जाता है तो अपने phone को customize करना पता है उसके बाद आपका phone बिल्कुल नए जयसा हो जाता है लेकिन इसमें एक ही issue आता है सभी topic के उपर वीडियोज लेकर आ चुका हूँ तो आप मारे वीडियो सेक्षिन में जा करके देखिए आपको काफी डेसारे tricks मिल जाएंगे जो आपके लिए और आपके phone के लिए काफी जरूरी है तो यही चार्ट trick मुझे आप सब को देना था मिलते हम अपने अगले वीडियो में आज के लिए इतना ही तब तक के लिए जाहिन बंदे मातरम